नमस्कार आप देख रहे हैं निजरूम पोस्ट और आपके साथ मैं हूँ सुबो रूस और यूक्रेन के बीच जारी यूद अब काफी लंबा खिसता नजर आ रहा है जंग की वज़े से जमीन परिस्तिती और खराब होती जा रही है तीसरे विश्व यूद के बादल लगातर मंडरा रहे हैं यूक्रेन में रूसी सेना लगातर हमला कर रही है तो वहीं यूक्रेन भी कड़ा परतिरोथ कर रहा है इस यूद का क्या परिणाम होगा ये काफी हद तक रूसी रास्पती पुटीन के रूप पर निर्वर करता है यही वज़े है कि इस यूद के बीच रास्पती पुटीन की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है पुटीन के नीजी जीवन से लेकर उनके लाइव स्टाइल तक हर बात पर लोग चर्चा कर रहे है इसी बीच खबर है कि पुटीन की एक सिक्रेट गल्फरेंड अलीना रूस और यूक्रेन युद में फस गई है इस खबर के सामने आने के बाद अब लोग अलीना को सुजेलेंड से बाहर निकालने की मांग कर रहे है सुजेलेंड में कुछ लोगों ने कोर्ट में याचिका दायर कर मांग की है कि अलीना को देश से बाहर निकाला जाए अलीना के तीन बच्चे हैं जिनके पिता पुतिन है अलीना ने एक खिलाडी के तौर पर कई मेडल जीते लेकिन अब वो रूस के यूकरेन जंग में फस गई है स्विजेलेंड के लोगों का कहना है कि अलीना का रिस्ता पुतिन से है इसलिए उन्हें देश छोड़ देना चाहिए लोगों को कहना है कि पुतिन ने यूकरेन को जंग में धकेला है इससे पहले साल 2018 में अलीना को स्वास देखा गया था जब वो गर्वती थी जानकारों का कहना है कि रूस पर प्रतिदन लगाए जाने के बाद पुतिन ने अपने परिवार को स्विजेलेंड भीजा है एक सफल जिनमास्ट रह चुकी अलीना ने उलिम्पिक में दो बार गोर्ड मेडल भी जीता है इसके अलावा उन्होंने 14-20 चैंपियंशिप और 25 यूरोपियन चैंपियंशिप में भी जीत हासिल की खेल से रिटायर होने के बाद वो राजनीती में आ गई और इसके बाद पुतिन की यूनाटिट रेसिया पार्टी से सांसत बन गई साल 2008 में पहली बाद पुतिन का नाम अलीना से जुड़ा था तब मासकों से प्रकासित होने वाला एक अकबार ने इस तरह का दावा किया था साल 2013 में रूसी राजपतिन पुतिन और उनकी पत्नी लिट मिला का तलाग हो गया था इसके बाद अलीना को रूस की फर्स लेडी माने जाने लगा लेकिन तब उन्होंने सारवजिनिक तौर पर रूसी राजपति की पार्टनर होने से इंकार कर दिया था तो ये थी पुतिन की सिक्रेट गर्फरेंड कही जाने वाली अनीना से जुड़ी हमारी पूरी जानकारी हमारी इस वीडियो में फिलाल इतना ही आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर पसंद आया तो लाइक, सेर और कमेंट जरूर करें साथ ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, फिर मिलेंगे नई वीडियो और नई जानकारी के साथ, नमस्कार